सो गाइस ये वीडियो 10th and 12th दोनों बच्चे जो बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं उन दोनों के लिए है। अब इसमें से बहुत सारे बच्चे होंगे जिनको लैंग्वेजेस का बहुत ज़्यादा डर होगा, इवन उनको बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा, और 10th वाले बच्चों को ज़्यादा, क्योंकि उनका साइंस, उनका हिंदी भी है, इंग्लिश भी है एंड मराठी भी है। और टेन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड बच्चों को इंग्लिश का या तो किसी का मराठी भी हो सकता है, हिंदी भी हो सकता है, वो जैसा ऑप्शन रहता है उस वाइज। तो बहुत सारे बच्चों को लैंग्वेजेस का बहुत ज़्यादा टेंशन है कि सर लैंग्वेजेस कैसे होगा, सर लैंग्वेजेस में कहीं डर लग रहा है, कहीं फेल ना हो जाओ। और देखा गया है कि बहुत सारे बच्चे लैंग्वेजेस में फेल बुरी तरह से हो जाते हैं, लैंग्वेजेस में बहुत बुरी तरह से फेल होते हैं। तो भाई मैं देखो एक सिंपल सा तरीका बता रहा हूँ। देखो 12th वाले बच्चे आप सभी को पता है, आपके पास तो बहुत अच्छी चीज़ है, एक तो कंबाइंड रूल है जो प्रैक्टिकल एग्जाम है, प्रैक्टिकल जो आपके ओरल होने वाले हैं, ओरल के साथ ही आपका रिटर्न, उसको कंबाइन करके आपको 35 मार्क्स मिलेगा, तो आप आराम से निकल जाओगे। सेम यहाँ टेंथ, टेंथ स्टैंडर्ड की अगर मैं बात करूँ तो 10th के बाद तीनों लैंग्वेजेस में, तीनों लैंग्वेजेस को मिला के 105 चाहिए। तो ये हो गया, ये तो चलो एक रूल है, बट हमें क्या करना है सर, अच्छा स्कोर करने से, सर ओनली पास नहीं होना सर, अच्छा स्कोर करना है। तो उसका तरीका भी बताता हूँ। देखो आपके पेपर पैटर्न में अगर आप ध्यान से एकदम फोकस लगा के सोचोगे ना, तो 40 मार्क्स आपके हाथ में, 10th standard आपके हाथ में। और कल मैंने 12th standard वालों को भी बताया था कि बहुत सारे ऐसे टॉपिक है जो आपके हाथ के मार्क्स हैं। कल का वीडियो नहीं देखा हो तो आपके लिए वीडियो है, जाके मैंने बताया कि कुछ गारंटीड टॉपिक 12th standard का फिक्स है। और सेम 10th standard का तो 40 मार्क्स हाथ में है, स्कूल में 20 मार्क्स मिल गया, 60 मार्क्स तो आपको ऐसे ही मिल रहा है। Then paragraph कहाँ से प्रैक्टिस करें, पैराग्राफ के लिए भाई आप क्या करो, 21 उठा लो, या तो 21 उठा लो, या तो नवनीत आपके पास हो, या तो जो भी हो, उसके पैराग्राफ देखो। पोएम, सबसे पहले पोएम सेक्शन, क्योंकि राइटिंग स्किल के अलावा हमें पोएम सेक्शन, पोएम सेक्शन हो गया, then rapid reading हो गया, रैपिड रीडिंग के बाद then इसके बाद हम, आ, हमारा जो, आ, पैराग्राफ जो सीन पैसेज है उसका, उसकी प्रैक्टिस कैसे करें। तो भाई जो भी सीन पैसेज हर चैप्टर का आपके बुक में दिया हुआ है उसको एक एक बार पढ़ो, उससे रिलेटेड जितने नीचे क्वेश्चन दिए हुए या ग्रामर दिए हुए उन सभी की प्रैक्टिस करते दिमाग में फिट करते जाओ। इससे क्या होगा कि देखो बहुत सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल जाएंगे उससे रिलेटेड, सीन पैसेज के, अनसीन पैसेज की बात नहीं कर रहा हूँ, सीन पैसेज की। तो इससे क्या होगा, जो पैसेज के भी आपके मार्क्स आपके हाथ में आ जाएंगे। राइटिंग स्किल तो Giri Tutorials है ही है, इवन आगे जैसी ना एग्जाम नज़दीक आएगा हम और आप बताएंगे कि सीन पैसेज में चुटकी बजाते ही कैसे आप क्वेश्चन निकाल सकते हो, वो आगे आने वाले, वो मतलब जो शॉर्टकट तरीका है वो सब उस टाइम बताया जाएगा, अभी कोई नहीं। अगर वो बता दूंगा तभी हार्ड वर्क नहीं करोगे आप, थोड़ा कर लो, then इसके बाद वो टाइम कैसे दुक्के मार रहे हैं, कैसे क्या करना है वो उस टाइम बताऊंगा। तो अभी आपको इस तरह से पैराग्राफ को देखना है, जैसे पैराग्राफ दिया हुआ है वो पैराग्राफ से रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन 21 में दिया है या नवनीत में दिया, जिसमें भी आपको दिया है उसमें क्या क्या है उसको दिमाग फिट करते जाओ, सेम टू सेम सभी का ऐसे करो। Then इसके बाद राइटिंग स्किल तो अपने पूरे चैनल पे सब कुछ पड़ा हुआ है, 10th का पड़ा हुआ है, 12th का पड़ा हुआ है, सब कुछ पड़ा हुआ है।
मैं बोल रहा हूँ अगर यही पैटर्न को आप डिवाइड करो कि पेपर पैटर्न में क्या क्या आता है, उस वाइज पढ़ो, पैराग्राफ को इस वाइज पढ़ो, देन इसके बाद मैं बोल रहा हूँ 80 प्लस मार्क्स आराम से स्कोर कर सकते हो, भले आपने लाइफ लॉन्ग कभी लैंग्वेजेस में मार्क्स स्कोर नहीं किया। बोर्ड एग्जाम बाकी का कंपैरिजन बहुत सिंपल होता है, यहाँ बहुत सारी चीजें पहले से बता दी जाती है कि ये आने वाला है, बस हमें बस उसको समझना है और अच्छा करना है। शायद मेरी बात समझ में आ गई होगी, समझ में आया प्लीज वीडियो को शेयर कर दो यार, अपना सपोर्ट दिखाओ एंड गिरी ट्यूटोरियल चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इसके अंदर और इस चैनल और उस चैनल में बहुत सारी चीजें आपसे रिलेटेड आने वाली। Thank you so much guys, जय हिंद।